हेलो दोस्तों, welcome करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। आज के इस वीडियो में हम आपको मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना के बारे में बताएंगे, किस तरीके से ऑनलाइन आवेदन देना है आपको और इसमें जो अनुदान है वो कैसे आपको मिलेगा, कितना मिलेगा, ठीक है, तो सब कुछ बताएंगे। इस वीडियो के अंत तक आप बने रहेंगे। डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज से लेकर के सब कुछ हम बताएंगे, तो इस वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखें। सात निश्चय दो के तहत हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाने हेतु ये सरकार का एक महत्वाकांक्षी योजना है। आपको बताते हैं मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना, जिसमें तीस हज़ार नलकूपों पर अनुदान दिया जाना है। तो बिहार में बहुत सारे लोग हैं और जितने भी लोग आवेदन करेंगे उसमें से तीस हज़ार लोगों का यहाँ पर चयन होगा और तीस हज़ार लोगों को यहाँ पर नलकूप के लिए बेस्ट अनुदान यहाँ पर दिया जाएगा। अनुदान की राशि जो है वो यहाँ पर तय होता है कि वर्ग पर, अगर आप सम्मान वर्ग के कैटेगरी में आते हैं तो आपको 50 प्रतिशत लागत का मिलेगा। वहीं अगर आप पिछड़ा अति पिछड़ा में आते हैं तो आपको 70 प्रतिशत यहाँ पर लागत का अनुदान मिलेगा। और वहीं अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत आते हैं तो 80 प्रतिशत तक यहाँ पर आपको अनुदान की राशि मिलेगी, ठीक है। तो चार से छः इंच व्यास के निजी नलकूप में पंद्रह से सत्तर मीटर गहराई तक यहाँ पर अनुदान की बात कही गई है। वहीं दो से पाँच एच पी के मोटर पंप पर भी अनुदान आपको मिलेगा। न्यूनतम चालीस डिसमिल भूखंड की पात्रता होनी चाहिए आपको। अनुदान का भुगतान दो चरणों में होगा, जो कि आधार लिंक जो आपका बैंक अकाउंट है उसी में आपका ये जो पैसा है वो जाएगा। अवय की बात करें तो बोरिंग प्रति मीटर यहाँ पर अगर आप बारह सौ रुपया लगता है तो जिसमें सामान्य वर्ग के लोगों के लिए छः सौ रुपया यहाँ पर दिया जाएगा। वहीं पिछड़ा वर्ग के लोगों को अस्सी आठ सौ चालीस रुपये यानी सत्तर प्रतिशत मिलेगा। वहीं अनुसूचित जाति के वर्ग के लोगों को नौ सौ साठ रुपये मिलेगा। पंप सेट पर दो एच पी में अगर बीस हज़ार का आपका जो मोटर है तो उस पर आपको अनुदान की राशि जो है वो दस हज़ार मिलेगी। सामान्य वर्गों के लिए, पिछड़ा और अति पिछड़ा के लिए चौदह हज़ार रुपये, अनुसूचित जाति के लिए सोलह हज़ार रुपये। तीन एच पी का मोटर आता है तो पच्चीस हज़ार लागत का जो लागत रुपया है आपको, उसमें आपको बारह हज़ार पाँच सौ मिलेगा सामान्य वर्ग के लिए, पिछड़ा के लिए सत्रह हज़ार पाँच सौ, अनुसूचित के लिए बीस हज़ार रुपये। वहीं पाँच एच पी का मोटर आप लगवाते हैं जिसमें लागत आपको तीस हज़ार रुपये लगता है तो पंद्रह हज़ार मिलेगा सामान्य वर्ग के लिए, और अति पिछड़ा पिछड़ा के लिए इक्कीस हज़ार रुपये और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये मिलेगा। अब चलिए चलते हैं पीसी स्क्रीन पर और जानते हैं पूरी जानकारी विस्तार से किस तरीके से आपको आवेदन देना है, क्या गलती नहीं करना है। तो चलिए चलते हैं पीसी स्क्रीन की तरफ।
सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने पीसी स्क्रीन पर। M W R D dot B I H dot N I C dot in का वेबसाइट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसके होम स्क्रीन पर आ सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बता दें योजना की जो मुख्य विशेषताएं हैं, चार छः इंच व्यास के निजी नलकूप को पंद्रह से सत्तर मीटर गहराई तक के लिए अनुदान का प्रावधान यहाँ पर रखा गया है। दो और पाँच अधिशक्ति सब सेंटीमीटर मोटर पर सेंट्री फ्यूल मोटर पंप के लिए यहाँ पर आपको बता दें सशक्ति अनुसार अनुदान का प्रावधान रखा गया है। योजना के लाभ हेतु न्यूनतम चालीस डिसमिल कृषि योग्य भूखंड की आवश्यकता आपको पड़ती है।
एक कृषक के लिए एक ही बार योजना का लाभ आपको मिलेगा। अनुदान का भुगतान दो चरणों में डीबीटी के माध्यम से होगा। यहाँ पर आप आएंगे तो आवेदन की प्रक्रिया पर पहले समझ लेते हैं कि आवेदन की प्रक्रिया पर क्या-क्या आपको यहाँ पर किस तरीके से आवेदन देना है, ठीक है। तो ये चीज़ जानना जरूरी है आवेदन करने से पहले, ताकि आप दस्तावेज जो है वो सारे कुछ यहाँ पर रेडी रखें। तो हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया है, थोड़ा सा वेबसाइट अभी स्लो है, आपको पेशेंस रखना है। उसके बाद जैसे ही ये ओपन होता है, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको बता दें, यहाँ पर अब अपनी व्यक्तिगत जानकारी दर्ज करने के उपरांत मोबाइल एवं संख्या, आधार संख्या को आपको सत्यापित करना है। दूसरा, संबंधित अभिलेख अपलोड करें जेपीजी और पीएनजी फॉर्मेट में। नीचे दिए गए घोषणा के बिंदु को ध्यान से पढ़ें और उसमें टिक लगाना है। एक बार आवेदन जमा करने के बाद कोई भी बदलाव यहाँ पर नहीं किया जाएगा। जो संलग्न करने वाले अभिलेखों की सूची है यानी दस्तावेज है, पहला आधार कार्ड हो गया आपका, उसके बाद भूधारक का प्रमाण पत्र एलपीसी जो कि एक एक दो हज़ार तेईस से पूर्व ना हो, यानी एक एक दो हज़ार तेईस के बाद ही आपका एलपीसी जो है वो निर्गत होना चाहिए। सक्षम प्राधिकार से निर्गत जाति प्रमाण पत्र अगर आप पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग या अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं तो ठीक है। और फोटोग्राफ चाहिए आपका, ठीक है, स्वयं का एवं चिन्हित स्थल का, यानी जहां पर आप नलकूप योजना लगाना चाहते हैं वहां का एक फोटोग्राफ आपको चाहिए। आवेदन पर जाएंगे, यहाँ पर आवेदन आवेदन करें पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आवेदन करें पर आपको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक मुख्य पृष्ठ, नया पेज ओपन हो जाएगा। उस पेज में क्या क्या फिलअप करना है आपको, उसके बारे में आपको बताते चलें तो यहाँ पर थोड़ा सा समय लग सकता है, आपको वेट करना है। यहाँ पर किसान का नाम रहेगा जो कि आधार के अनुसार रहेगा। यहाँ पर किसान का नाम जैसे ही आप लिखेंगे हिंदी में ऑटोमेटिकली हो जाएगा। यहाँ पर किसान के पिता का नाम रहेगा, अगर लेडीज हैं तो उनके पति का नाम रहेगा, यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको अलग से फिलअप करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपको बता दें यहाँ पर कभी कभी ये आपको ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट करेगा तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जन्म की तारीख आप आधार के अनुसार लिख दें, लिंग अपना सेलेक्ट कर लें कि आप पुरुष हैं या महिला हैं, कोटि अपना सेलेक्ट कर रहे हैं, आप समान वर्ग के तहत आते हैं या फिर आप पिछड़ा वर्ग के तहत आते हैं। अगर पिछड़ा वर्ग के तहत आते हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र संख्या डालना होगा, जाति प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि आपको डालना होगा जो कि जाति प्रमाण पत्र में आपको मिल जाएगा। जाति प्रमाण पत्र का निर्गतता चयन करना होगा आपको और ईमेल आईडी डालना होगा, ठीक है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको एक मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको एक अपना आधार नंबर डालना है, जो आधार नंबर डालेंगे आप उस दोनों को सत्यापित करेंगे। मोबाइल नंबर किस तरीके से सत्यापित होगा, ओटीपी के माध्यम से यहाँ पर सत्यापित किया जाएगा। तो चलिए एक बार हम सारे फॉर्म को जो है यहाँ पर मोबाइल नंबर और आधार नंबर डाल करके सब कुछ फिलअप कर लेते हैं। उसके बाद से मैं नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप अपना वहाँ पर सब कुछ फिल करके ओटीपी डाल देंगे तो आपका आपको किसान का पता यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। उसके बाद अपना प्रखंड डालेंगे, अपना पंचायत डालेंगे, अपना गांव सेलेक्ट करेंगे, ग्राम टोला जो भी होगा वो डालेंगे, लैंडमार्क जो आपके आसपास का होगा फेमस तो वो आप डाल देंगे वहाँ पर। उसके बाद आपको एलपीसी का विवरण डालना है। एलपीसी का विवरण, एलपीसी संख्या डालेंगे आप और जारी करने का वर्ष यहाँ पर आप डाल देंगे, ठीक है। 2023 से पहले आएगा नहीं। जारी करने का महीना आपको यहाँ पर आ जाएगा, कौन से महीने में जारी किया गया। उसके बाद यहाँ पर सर्च वाले बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको फिल हो जाएगा, ठीक है। अगर आप एक से ज़्यादा एलपीसी का डिटेल्स देना चाहते हैं तो एड एलपीसी डिटेल्स पर क्लिक करके आप और भी एलपीसी का डिटेल्स यहाँ पर दे सकते हैं। देन उसके बाद आप नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए आपको अब क्या आएगा, देखिए आपको बताते हैं यहाँ पर फिर आपका आएगा किसान का फ़ोटो। तो किसान का एक फ़ोटो फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है, जो कि पचास के बी तक का ही होना चाहिए। देन उसके बाद ट्यूबवेल साइट का फ़ोटो, ट्यूबवेल साइट जो आप जहां पर ट्यूबवेल लगाना चाहते हैं उस साइट का एक फ़ोटो खींच ले जहां पर आपने चिन्हित किया है जो भी जगह।
वहाँ का फोटो खींच करके आपको यहाँ पर अपलोड करना है, जो कि 400 के बी तक होना चाहिए, ठीक है। ट्यूबवेल फोटो अपलोड करना है यहाँ पर, जो कि जेपीजी में फाइल में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर सौ घोषणा देना है, ये सारे टिक का आपको कर देना है यहाँ पर, जितने भी यहाँ पर कंसेंट दिए गए हैं सारे घोषणाओं को, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपको फाइनल सबमिट का बटन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ, हमारा जो है आवेदन जो है यहाँ पर अभी हमने कंप्लीट नहीं किया, चूँकि हमें ये चीज़ नहीं चाहिए, ठीक है, तो इसलिए हमने यहाँ पर नहीं किया। अगर आप आवेदन देना चाहते हैं तो इस प्रकार से आप दे सकते हैं। हाँ, हालांकि हमारे पास अभी जैसे ही कोई आ, उस, जो कस्टमर है वो आएंगे और बोलेंगे कि हमें करना है, तो हम आपको फिर से एक बार दिखा देंगे, लेकिन आपको कहीं कोई दिक्कत परेशानी कुछ भी नहीं आपको आने वाला है। इस स्टेप को फॉलो करिएगा। तो अगर आप आ, आपको लगता है कि आपने जो आवेदन कर दिया उसके बाद आप उसका प्रिंट नहीं निकल पाए, तो आप यहाँ से आवेदन पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं, आवेदन की स्थिति को यहाँ पर देख सकते हैं, और जो स्वीकृत हो जाती है तो स्वीकृति पत्र को भी यहाँ से आप उसको फिर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और प्रतिवेदन में आपको यहाँ पर घोषणा पत्र मिल जाएगा, इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर। और दावा आप जब दावा को जो दावा करने का जो प्रक्रिया है वो आपको बता दें, यहाँ पर जब दावा आप अपलोड करते हैं तभी आपका जो है यहाँ पर पैसा प्राप्त होता है। तो और जो यहाँ पर बताया गया है कि जिस दिन से आपका ये आवेदन स्वीकृत हो जाएगा तो एक लिमिट समय आपको दिया जाएगा। देखिए, स्वीकृति के पश्चात साठ दिनों के अंदर आवेदित स्थल पर कृषक द्वारा बोरिंग गाड़ कर जो है अनुदान का दावा दावा पोर्टल पर अपलोड करना होगा। तो जो यहाँ पर साठ दिनों के अंदर ही आपको जो अनुदान के लिए अगर आपने आवेदन किया है तो आपको यहाँ पर जो दावा प्रपत्र है वो पोर्टल पर अपलोड करना होगा, ठीक है। लाभुक कृषक बोरिंग एवं मोटर पंप का दावा अपनी सुविधा अनुसार निर्धारित अवधि में अलग अलग तिथि को या एक ही तिथि को आप कर सकते हैं। बोरिंग गाड़ने के पूर्व, गाड़ने के दौरान एवं गाड़ने के बाद जल स्राव होते हुए कृषक स्थल का फोटोग्राफ ले, लेंगे, जिसे दावा प्रपत्र के समय पोर्टल पर अपलोड करने माना। यानी जब बोरिंग आपकी हो जाती है तो उसमें जल स्राव यानी जल निकलता हो वहाँ बोरिंग से, और वहाँ पर किसान खड़े हो जाएंगे, वहाँ का फिर फोटो लेंगे और वो दावा प्रपत्र जो फोटो है उसको खींच करके वहाँ पर फिर पोर्टल पे अपलोड करेंगे। उसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे कैसे अपलोड करना है। मोटर पंप अधिष्ठापन करते हुए एवं पंप अधिष्ठापन के उपरांत जल स्राव होते हुए फोटो का पोर्टल पर अपलोड करना होगा। विभाग प्रतिनिधियों के साथ भौतिक सत्यापन व गहराई मापने के पश्चात ही कृषक द्वारा मोटर पंप का अधिष्ठापन का कार्य कराया जाएगा, वह फोटो पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा, ठीक है। विभाग जाएगी, जाँच करेगी। नलकूप में प्रयुक्त होने वाले सभी सामग्रियों का देश में निर्मित होना व इनकी गुणवत्ता भारतीय मानकों के अनुसार होनी चाहिए। अनुदान की राशि बोरिंग होते हेतु सामान्य वर्ग के लिए जो है छः सौ रुपये प्रति मीटर रखा गया है, पर पिछड़ा वर्ग पर के लिए जो है आठ सौ चालीस रुपये प्रति मीटर रखा गया है। वहीं अनुसूचित जाति जनजाति के वर्ग के लिए नौ सौ सात रुपये प्रति मीटर रखा गया है। सत्तर मीटर तक के लिए ही देय होगा। सत्तर मीटर में देखिए क्या फीट हो जाता है वो आप कैलकुलेट करके देख लीजिए, हालांकि इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सत्तर मीटर में तो बहुत गहराई हो जाता है। और यहाँ पर अनुदान की राशि टू एच पी, तीन एच पी, पाँच एच पी मोटर पंप हेतु क्रमशः अधिकतम बीस हज़ार रुपये और पच्चीस हज़ार और तीस हज़ार की दर से लागत पर सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग, जिसके बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं। संलग्न करने वाले जो अभिलेखों की सूची है वो मोटर पंप का जी एस टी वाउचर, ठीक है, और उसके बाद पाइप का जी एस टी वाउचर, ये बाद में होगा जब आपका सूची में नाम आ जाएगा, उसके बाद उसको अपलोड करना होगा, ठीक है। संलग्न करना होगा, ठीक है। जब आप मोटर जो सेट खरीदते हैं तो उसको फिर अपलोड करना होगा। तो ये सारे प्रक्रिया हैं। अगर आपको लगता है कि आवेदन में कुछ अपडेट कर, करना है तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं। लेकिन ये फिलअप करने के बाद आपको अपडेट लिख रहा है लेकिन होता नहीं है, बहुत मुश्किल होता है, इसलिए आवेदन जो है आराम से फिल करें। कहीं भी कोई दिक्कत परेशानी हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और आवेदन पत्र अगर दोबारा डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप आवेदन पत्र को डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर बेसिकली मांगेगा और वहाँ पर आपका ओटीपी जाएगा। ओटीपी जाने के बाद जो आपका आवेदन है वो पत्र डाउनलोड हो जाएगा। सो I hope, आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा। लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करिएगा। किसी भी तरह का सवाल या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन प्रेस। धन्यवाद। Thank you, take care, bye bye.